हेलो व्यूअर्स, आज हम आपको Pointer Arithmetic का प्रैक्टिकल सेशन लेने वाले हैं। जो हमने कल थ्योरी समझाई थी उसी का प्रैक्टिकल आपको बताने वाले हैं। आशा है आपने थ्योरी पढ़ी होगी तो आपको प्रैक्टिकल ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले हम लोग दो वेरिएबल लेते हैं जिसमें x और y की वैल्यू टेन और ट्वेंटी रखते हैं और pointer star P one star P two initialize declare करते हैं। और फिर इंट रेस नाम का एक वेरिएबल लेते हैं जिसमें टेन वैल्यू डालते हैं और उसके लिए दो pointer P T R one और पी टी आर टू लेते हैं और दो वेरिएबल प्रोडक्ट और क्वोशेंट लेते हैं। P T R P one P two जब हम लेंगे तो हम अलग वेरिएबल इनिशियलाइज करेंगे पॉइंटर में और जब हम डिफाइन करेंगे, और जब हम रेस्ट टेन लेंगे तो P T R P T P T R two दोनों जो है सेम वेरिएबल को पॉइंट करेंगे। तो दो तरह से पॉइंटर बताएंगे कि जब अलग अलग वेरिएबल को पॉइंट करता है और जब सेम वेरिएबल को पॉइंटर पॉइंट करता है तो क्या होता है। तो चलिए सबसे पहले पॉइंटर पी वन और पी टू में x और y का एड्रेस डालते हैं, क्योंकि हमने आपको बताया था कि पॉइंटर को डिफाइन करने के लिए जिस वेरिएबल को वो पॉइंट करता है उसका एड्रेस उसमें असाइन करना पड़ता है। तो पी वन में x का एड्रेस और पी टू में y का एड्रेस डालते हैं। अब क्लियर स्क्रीन हमने किया जिससे आपका आउटपुट प्रॉपर आए। Print F x percent D tab लगाया दो बार जिससे कि दूर जाकर के प्रिंट हो इंफॉर्मेशन और आपको क्लियर समझ में आए। हमने x और y की वैल्यू को प्रिंट करा दिया, फिर उसके वैल्यू को पॉइंटर में प्रिंट कराया, फिर उसके एड्रेस को प्रिंट कराया। तो इसको रन करके आप देख लीजिए, इसमें तीनों चीज़ प्रिंट हो गई होगी। ऊपर देखिए x और y की वैल्यू टेन और ट्वेंटी हो गई, फिर उसका पॉइंटर में वैल्यू टेन और ट्वेंटी जा चुकी है और फिर उसका एड्रेस उसने प्रिंट किया एफ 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 फोर और एफ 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 टू। अब हम चलते हैं अंदर उसके अरिथमेटिक ऑपरेशन पे। अब हमने क्या किया, पी वन में से प्लस वन कर दिया और पी टू को माइनस वन कर दिया। तो पी वन में टेन है तो इलेवन हो जाएगा और y में ट्वेंटी है तो नाइनटीन हो जाएगा, और उसको प्रिंट करा दिया। देखिए प्रिंट कराने के लिए हमने स्टार लगाया तो पॉइंटर वैल्यू प्रिंट होगी, अगर हमने स्टार नहीं लगाया होता तो उसका एड्रेस प्रिंट होता। तो चलिए अब इसको, अभी एड्रेस तो हमने चेंज नहीं किया है इसलिए हम Pointer value को प्रिंट कराते हैं और जब एड्रेस चेंज होगा तो पी वन प्लस प्लस करेंगे और माइनस माइनस पी टू करेंगे। तो जब प्लस प्लस करेंगे तो एड्रेस क्योंकि इंटीजर टाइप है तो टू ऐड कर देगा, और जब माइनस माइनस पी टू करेंगे तो इंटीजर है तो माइन एड्रेस में से टू वैल्यू को घटा देगा एड्रेस से। तो इसको रन करके हम लोग देखते हैं कि कैसे आया। अब देखिए स्टार हमने माइनस किया पी वन में से तो प्लस किया पी वन में तो टेन का इलेवन हो गया, और माइनस किया पी टू में से तो ट्वेंटी का नाइनटीन हो गया। जब हमने एड्रेस को प्लस किया तो एफ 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 फोर जो है उसमें टू जुड़ गया और एफ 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 सिक्स हो गया, और जब हमने F F F two P two था उसमें माइनस किया तो वो घट करके एफ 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 ज़ीरो हो गया। अब आगे चलते हैं प्रोग्राम में और देखते हैं कि क्या कर रहा है। तो इस तरह से जब एड्रेस को हम प्लस प्लस करेंगे तो उसकी वैल्यू टू पॉइंट से टू डिजिट बाइट से बढ़ जाएगी क्योंकि इंटीजर टू बाइट लेता है, और माइनस माइनस पी टू करेंगे तो एड्रेस वैल्यू टू बाइट से घट जाएगी। अब दूसरा एग्जाम्पल जो हमने लिया है, दूसरे एग्जाम्पल के लिए हमने वैल्यू क्या ली है, रेस में टेन ली हो और दो पॉइंटर डिफाइन किए हैं जो रेस को पॉइंट कर रहे हैं। तो P one equals to res हो गया और P two equals to res हो गया। अब जब सेम वेरिएबल को दो पॉइंटर पॉइंट कर रहे हैं तो उनका एड्रेस सेम होगा। तो P P T R one और P T R two print किया और उसमें जो वैल्यू गई है उसको प्रिंट किया। तो कैसे प्रिंट हो रहा है देखते हैं इसको। हमने रेस की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी ली है, तो पी टी आर वन जो देखी है वो पी टी आर वन जो है वो ट्वेंटी हो गया और रेस की वैल्यू टेन ली है तो पी टी आर वन का address F F F E C हो गया और पी टी आर टू का address F F F E C हो गया, और P T R one ten है और P T R two ten है। अब हम लोग ने अर्थमेटिक किया, दोनों को प्रिंट कराने के बाद हम लोग ने अर्थमेटिक किया res equals to res plus star P T R one. अब हमने रेस में टेन था और पी टी आर में टेन आ चुका है, तो जब दोनों जुड़ेगा तो ट्वेंटी हो जाएगा। तो क्या होगा, रेस की वैल्यू प्रिंट करेंगे, P T R one print करेंगे और res plus P T R one print करेंगे। तो दोनों में सारे में वैल्यू, रेस में हमारी ट्वेंटी वैल्यू थी, पी टी आर में हमारी ट्वेंटी वैल्यू थी, तो रेस और रेस्ट में टेन वैल्यू थी, पी टी आर में टेन वैल्यू थी, तो रेस्ट प्लस पी टी आर जब हम करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा। यहाँ पे देखिए रेस्ट में टेन वैल्यू थी, ये रेस्ट में टेन वैल्यू थी, तो रेस्ट में जब टेन वैल्यू थी, रेस्ट को जब हम पी टी आर वन से जोड़ेंगे तो क्योंकि पी टी आर में टेन वैल्यू आ चुकी है तो वो जुड़ करके ट्वेंटी हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए P T R one equals to P T R two plus five किया। पी टी आर टू में क्या आ चुका है, पी टी आर टू में ट्वेंटी आ चुका है, क्योंकि दोनों सेम सेम एड्रेस को सेम वैल्यू को पॉइंट कर रहे हैं। तो पी टी आर टू में ट्वेंटी प्लस फाइव क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो पी टी आर वन और पी टी आर टू दोनों में क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। क्यों हो जाएगा देखिए इसमें, क्योंकि सेम एड्रेस को वो पॉइंट कर रहे हैं। ये देखिए पी टी आर टू में ट्वेंटी हो गया और पी टी आर वन में ट्वेंटी फाइव हुआ। जैसे ही प्लस फाइव करेंगे पी टी आर टू में, वैसे ही P T R one twenty five हो जाएगा, तो पी टी आर टू भी ट्वेंटी फाइव होगा, क्योंकि पी टी आर टू में हम फाइव जोड़ रहे हैं। अब हमने प्रोडक्ट निकाला। प्रोडक्ट निकालने के लिए हम लोगों ने P T R one into P T R two किया। अब यहाँ ध्यान दीजिए कि दोनों स्टार के बीच में स्पेस होनी चाहिए, नहीं तो वो डबल पॉइंटर बन जाएगा। हमने कल आपको डबल पॉइंटर बताया था। तो जब पी टी आर वन और पी टी आर टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या देगा, वो प्रोडक्ट बन जाएगा। तो प्रोडक्ट में क्या आएगा, twenty five into twenty five that is equal to six twenty five. और क्वोशेंट हम निकालेंगे तो twenty five upon twenty five हो जाएगा और क्वोशेंट हमारा वन हो जाएगा। और इसके बाद हमारा पी टी आर, अब ये दोनों देख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए पी टी आर वन और पी टी आर टू दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आया, सिक्स ट्वेंटी फाइव आया प्रोडक्ट और क्वोशेंट हमारा वन आया। अब उसके बाद पी टी आर वन में से फाइव घटा दिया, पी टी आर वन हमारा ट्वेंटी फाइव हो चुका है, तो जब फाइव माइनस करेंगे तो वो ट्वेंटी फिर हो जाएगा। तो अब यहाँ पे P T R one equals to P T R two compare करेंगे तो जो value P T R one में माइनस हुई है वो ट्वेंटी हो गई और पी टी आर टू क्योंकि रेस्ट को पॉइंट कर रहा है इसलिए वहाँ भी ट्वेंटी हो जाएगी। तो जब हम P T R one P T R two को कंपेयर करेंगे एड्रेस को तो क्या करेगा, वो इक्वल दे देगा। और जब हम कहेंगे कि P T R one less than P T R two तो फॉल्स दे देगा और P T R one is not equal to P T R two तो तो भी फॉल्स दे देगा। तो इस तरह से हम पॉइंटर की वेरिएबल की मैथमेटिक्स करते हैं। जब हम स्टार लगाते हैं तो उसकी वैल्यू ऑपरेट करता है, और जब हम स्टार नहीं लगाते तो वो उसका एड्रेस ऑपरेट करता है। तो स्टार जब लगा होता है तो हम सिंपल जैसे वेरिएबल में ऑपरेशन करते हैं वैसे पॉइंटर के साथ ऑपरेशन कर सकते हैं, लेकिन जब स्टार नहीं लगा होता है तो जैसे सिंपल ऑपरेशन होता है उसकी तरह से हम ऑपरेशन नहीं कर सकते, क्योंकि वो एड्रेस पे ऑपरेट करता है। तो P T R one equals to P T R two जब हम कर रहे हैं तो वो एड्रेस को कंपेयर कर रहा है, ना कि वैल्यू को। तो इस तरह से हम अपने वैल्यू को चेंज भी कर सकते हैं और अपने वैल्यू को प्रोसेस भी कर सकते हैं। अब चलते हैं हम पॉइंटर के इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट को देखने। पॉइंटर में हम एरे के थ्रू इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट भी कर सकते हैं। इंक्रीमेंट ऑफ पॉइंटर और डिक्रीमेंट ऑफ पॉइंटर, वो तो हमने वेरिएबल के साथ किया, लेकिन अब एरे के साथ करेंगे। एरे के साथ करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आए कांस्टेंट डिफाइन किया मैक्सिमम। हमने ये डिफाइन किया कि एरे हमारे थ्री वैल्यूज की है। मेन लिया, वेरिएबल डिफाइन किया, वेर किया और डायनेमिक एरे किया जिसमें टेन, ट्वेंटी, टेन, हंड्रेड और टू हंड्रेड डिफाइन कर दिया उसकी वैल्यू। फिर आई लिया इंटीजर और पॉइंटर डिफाइन किया P T R. P T R में वेर डाल दिया। वेर जो हमारा फर्स्ट एरे का नेम जो होता है वो एरे का एड्रेस होता है। तो यहाँ पे देखिए एम्परसेंड नहीं लगाया है, तो विदाउट एम्परसेंड भी एरे की वैल्यू पॉइंटर में चली जाएगी, जैसा कि कल हमने बताया था। For I equals to zero I less than max I plus plus. तो जब हम I equals to zero I less than max I plus plus करेंगे तो आई की लूप की वैल्यू चेंज होगी और पॉइंटर पोजीशन को हम एक्सेस करेंगे एरे में। प्रिंट करेंगे पॉइंटर का एड्रेस और पोजीशन और वैल्यू और पोजीशन और एड्रेस वैल्यू। यहाँ पे पहले में तो एड्रेस प्रिंट करेगा और दूसरे में वैल्यू प्रिंट करेगा। अब P T R plus plus किया, जब P T R plus plus करेंगे तो एड्रेस की वैल्यू चेंज होगी। हम लोग स्टार के साथ प्लस प्लस नहीं कर सकते, पी टी आर के साथ प्लस प्लस कर सकते हैं। जो जो तो जब P T R plus plus करेंगे हम तो वैल्यू जो है आगे एड्रेस से बढ़ेगी। तो अब देखिए ये रन करके कि कैसे होता है।
ये देखिए एड्रेस जीरो पे उसने क्या दिया, address zero F F F zero दिया, और जब P T R plus plus किया तो एफ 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 टू हो गया और सेकेंड पोजीशन की वैल्यू दे दी हंड्रेड, और फिर उसके बाद थर्ड पोजीशन की वैल्यू दे दी टू हंड्रेड। तो इस तरह से हम एरे के को डिफाइन करके पॉइंटर के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे ये दिखाने के लिए हमने आई इसके साथ प्रिंट किया है, वेर में वेरिएबल में पहले पोजीशन, फिर उसकी एड्रेस और उसका वैल्यू, और आई इसीलिए लूप ले रहे हैं, otherwise P T R plus plus करने पे भी वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। तो अब इंक्रीमेंट हो गया कि एरे का कैसे करते हैं, अब डिक्रीमेंट करते हैं। डिक्रीमेंट करने के लिए हमें कैसे होगा, रिवर्स हम पढ़ेंगे। रिवर्स पढ़ने के लिए क्या होगा हमारा, रिवर्स पढ़ने के लिए वो क्या करेगा, मैक्स फिर थ्री लिया, मैं मेन लिया और तीन एरे फिर से डिफाइन की। अब की वैल्यू जो है वो मैक्स की तरफ से, अब देखिए क्योंकि एड्रेस का पहला सेल जो होता है वो एड्रेस आपको वो सेल्फ खुद ही एड्रेस होता है, लेकिन लास्ट से जब हमें लेना है तो अब वन परसेंट लगा के मैक्स माइनस वन करेंगे। वन माइनस वन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पोजीशन हमारी एरे की ज़ीरो से स्टार्ट होती है, तो अगर तीन मैक्स डिफाइंड है तो ज़ीरो से टू तक थ्री वैल्यू हो जाएगी। अब पीटीआर में लास्ट वाले सेल का एड्रेस डाला और उसके बाद उल्टा लूप चलाया। अब कैसे चलाएंगे, i equals to max, i is greater than zero, i minus minus, i की वैल्यू मैक्सिमम शुरू होकर के ज़ीरो तक जाएगी, ज़ीरो से तक जाएगी और प्रिंट करेगी। और यहाँ पे अब पीटीआर क्या करेंगे, माइनस माइनस, क्योंकि पीटीआर की वैल्यू चेंज हो रही है, ना कि इंटीजर से लेकर, और यहाँ पे पोजीशन को हम शो शो कर देंगे। तो इसको रन करके हम लोग देखते हैं। अब देखिए वेरिएबल पहले टू हंड्रेड होगा, फिर हंड्रेड होगा, फिर टेन होगा और पोजीशन हमारी माइनस होती हुई एफ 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 जीरो तक आएगी। अब हम देखते हैं कि एरे में कंपैरिजन कैसे होता है। तो एरे का भी यहाँ पे काम पॉइंटर कंपैरिजन इन एरे, तो यहाँ पर क्या करेगा, ये तीन वैल्यू लिया इसने और int i star P T R किया और P T R equals to variable किया। फिर उसी तरह करेंगे, फर्स्ट पोजीशन का वैल्यू ले लेंगे, विदाउट एड्रेस भी ले सकते हैं क्योंकि पहला सेल जो होता है खुद ही एड्रेस होता है। y equals to zero किया और इसके बाद while P T R less than, अब लास्ट वाली वैल्यू से फर्स्ट वाली वैल्यू को कंपेयर कर रहा है। लास्ट वैल्यू हमने आपको बताया था मैक्स माइनस वन लेंगे और उसके बाद पी टी आर की वैल्यू को आ, के एड्रेस को लास्ट वाले एड्रेस से कंपेयर करेगा। तो लास्ट का जो एड्रेस होगा वो पहले वाला एड्रेस जो होगा वो कम होगा और लास्ट वाला ज़्यादा होगा। तो लेस देन इक्वल टू लिया और उसके बाद उसको वन बाय वन प्रिंट कराया। अब यहाँ पे P T R plus plus किया, क्यों? क्योंकि पी टी आर हम पहली पोजीशन से जब लेंगे तो आगे बढ़ेगा, और आई प्लस प्लस किया तो आई की पहली वैल्यू ज़ीरो थी और उसके बाद वो बढ़ती जा रही है। तो जैसे हमने पहली बार इंक्रीमेंट के केस में किया था वैसे ही हो रहा है, लेकिन बस कंपैरिजन हो रहा है। तो यहाँ पे कंपेयर करता हुआ तब तक वो काम करेगा जब तक कि वो लास्ट वैल्यू तक नहीं पहुँच जाता। तो इस तरह से हम एड्रेस को कंपेयर भी कर सकते हैं कि लेस देन है, इक्वल टू है, क्या है। जैसे ही वो इक्वल होगा वो बाहर निकल आएगा। पहली बार पी टी आर जो होगा वो लेस देन होगा और जैसे ही वो इक्वल पहुंचेगा वो बाहर निकल आएगा। तो हम तीन तरह से पॉइंटर के साथ एरे में भी काम कर सकते हैं। पहला ये है कि इंक्रीमेंट हो रही है एरे, दूसरा डिक्रीमेंट हो रही है एरे, और तीसरा है कि कंपेयर हो रहा है एड्रेस वैल्यू। सेम चीज़ हमने आपको वेरिएबल से बताया था, I hope कि आपको आ, समझ में आया हो वो। सेम चीज़ हमने आपको डिटेल में मैथ्स करके भी बता दिया, जबकि एक ही एड्रेस को पॉइंट कर रहे हो दो पॉइंटर, और जबकि डिफरेंट एड्रेस को पॉइंट कर रहे हो दो वैल्यू। तो I hope कि पॉइंटर आपको अब अच्छे से आ गया होगा कि पॉइंटर में एड्रेस प्लस प्लस हो सकता है, स्टार पी वन के साथ कांस्टेंट ऐड हो सकता है, स्टार पी वन के साथ आपका प्लस प्लस और माइनस माइनस नहीं हो पाएगा। तो इस तरह से हम आज पॉइंटर का प्रैक्टिकल सेशन ख़त्म करते हैं। कल हम पॉइंटर के साथ फंक्शन को बताएंगे कि फंक्शन में कैसे पॉइंटर पास होता है और कैसे पॉइंटर रिटर्न होता है। तो आपको पॉइंटर का सारा कॉन्सेप्ट आ जाएगा कि एरे में कैसे पास करें, एरे में कैसे पास करें और फंक्शन में कैसे पास करें। I hope this is all today and please share and subscribe my channel Ratan Agarwal I T Informer. Follow my all social media link. Join my Telegram channel by link uh, given in a description. And please comment on the video and ask the question if anything is not clear to you. Thank you.